नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। सावन के सोमवार और सावन की शिवरात्रि का हमारी ज़िंदगी में काफ़ी अधिक महत्व होता है। सावन के सोमवार और शिवरात्रि पर क्या चीज़ भगवान शिव को अर्पित करें ताकि आपकी हर एक मनोकामनाएं पूर्ण हो और आपकी ज़िंदगी की समस्याएं भी दूर हो। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको एक एक चीज़ बताएंगे कि क्या अर्पित करने से क्या फल मिलता है। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। सबसे पहले हम चर्चा करते हैं कि भगवान शिव की पूजा जो होती है उसकी शुरुआत कैसे करें। देखिए, किसी भी दिन, या तो सावन की सोमवार हो या सावन की शिवरात्रि हो या महाशिवरात्रि हो, किसी भी दिन अगर आप भगवान शिव की पूजा करना चाहते हैं तो सबसे पहले भगवान शिव को पतली जल की धारा अर्पित करें शिवलिंग पर। फिर कोई अन्य चीज़ें चढ़ाएं, जैसे कि अगर आप शहद चढ़ाते हैं तो फिर से पतली जल की धारा अर्पित करें। एक बात मैं आपको बता दूं कि जल की धारा हमेशा पतली धारा ही अर्पित करना है। ऐसा नहीं है कि आपने लोटा में जल लिया और शिवलिंग पर उड़ेल दिया, ऐसा नहीं करना है। इसके बाद भगवान शिव को कोई भी चीज़ अर्पित करते समय नमः शिवाय, नमः शिवाय, नमः शिवाय बोलते रहें। अब हम सीधा चलते हैं कि आखिर भगवान शिव को क्या अर्पित करने से क्या आपके ज़िंदगी में फल मिलता है। सबसे पहले बात करते हैं शहद की। अगर आप भगवान शिव को शहद या शिवलिंग पर शहद अर्पित करते हैं तो माँ लक्ष्मी का प्रवेश आपकी ज़िंदगी में होगा और आपको धन की प्राप्ति होगी। इसके साथ साथ आपकी बोली, आपकी भाषा में मिठास आती है। अगर आप शिवलिंग पर दूध अर्पित करते हैं तो इससे संतान की प्राप्ति होती है, अच्छे स्वास्थ्य का वरदान मिलता है, एक्सीडेंट से सुरक्षा मिलता है और आपकी कार्य सिद्धि होती है तथा लंबी आयु का वरदान भी मिलता है। अब हम चर्चा करते हैं कि अगर शिवलिंग पर दही अर्पित करते हैं तो इससे क्या फल मिलता है। इससे आपकी ज़िंदगी में संपन्नता आती है, सुखद वैवाहिक जीवन का वरदान मिलता है। अगर आप घी अर्पित करते हैं तो इससे आपके शरीर में ताकत मिलती है, आपकी ताकत बढ़ती है और आपको काम में भी सफलता मिलता है। शक्कर अर्पित करने से आपके ज़िंदगी में सुख और समृद्धि आती है। तो इसीलिए अगर आप सुख और समृद्धि चाहते हैं तो भगवान शिव को शक्कर अर्पित करें। अब हम चर्चा करते हैं कि अगर आप भगवान शिव को इत्र अर्पित करते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि केवड़े का इत्र न चढ़ाएं, तो इत्र अर्पित करने से आपका विचार पवित्र होता है। विवाह या नौकरी में अगर कोई बाधा है तो ये बाधा भी दूर हो जाती है इत्र अर्पित करने से। अगर आप भगवान शिव को फूल अर्पित करते हैं तो फूल अर्पित करने से आपकी जो रोजगार में बाधा है वो दूर होगी। लेकिन ये ध्यान रहे कि केतकी और केवड़े का फूल ना चढ़ाएं, ये आपको ध्यान रखना है। तो फूल चढ़ाने से आपकी जो रोजगार है उसमें कोई भी बाधा हो तो वो दूर हो जाएगी।
अगर आप गन्ने का रस भगवान शिव या शिवलिंग पर अर्पित करते हैं तो इससे आपकी ज़िंदगी में संपन्नता आती है, धन और संतान की भी प्राप्ति होती है। अब हम चर्चा करते हैं कि अगर आप बेलपत्र अर्पित करते हैं तो क्या आपको फल मिलता है। देखिए, बेलपत्र अर्पित अगर आप भगवान शिव पर नहीं करते हैं या शिवलिंग पर अर्पित नहीं करते हैं तो आपकी शिव पूजा संपूर्ण नहीं होगी। बेलपत्र चढ़ाना आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा, चाहे वो सावन की सोमवार हो या सावन की शिवरात्रि हो या महाशिवरात्रि हो, किसी भी एक इस अवसर पर आपको बेलपत्र तो चढ़ाना ही चढ़ाना है। चाहे आप कुछ और चीज़ ना चढ़ाएं, लेकिन बेलपत्र और पानी की पतली धारा तो अवश्य चढ़ाएं। तो बेलपत्र चढ़ाने से आपकी जो रोज़गार है उसमें आपको जो रोज़गार की बाधा है वो दूर होती है, मानसिक शांति मिलती है और तीन पत्ते वाली तीन बेलपत्र भगवान शिव पर या शिवलिंग पर अर्पित करने से तीन जन्म के पाप का नाश होता है। संतान से संबंधित सारी समस्याएं खत्म हो जाती है। भांग और धतूरा अर्पित करने से आपके ज़िंदगी में तनाव कम होगा, जीवन में अस्थिरता आती है। तो अगर आपके जीवन में अस्थिरता नहीं है, भागदौड़ की ज़िंदगी है, तो निश्चित रूप से आप भगवान शिव को भांग और धतूरा अर्पित करें। इसके बाद हम चर्चा करते हैं कि अगर आप भगवान शिव को अबीर या गुलाल अर्पित करते हैं तो आपके ज़िंदगी में जो विवाद है, जो मुकदमे की समस्याएं हैं, उस समस्या का समाधान हो जाएगा। अगर आप भगवान शिव के सामने रात के समय में एक मुखी घी का दीपक जलाते हैं तो इससे आपके काम में सफलता मिलेगी। काम में जो भी बाधा आ रही है वो बाधा दूर होगी और आप काम में सफल हो जाएंगे। चंदन अगर आप दोनों हाथों से शिवलिंग पर लगाते हैं और फिर जल की धारा अर्पित करते हैं तो आपको स्वास्थ्य और धन की कमी दूर हो जाएगी, आपको स्वास्थ्य का वरदान मिलेगा, आपका स्वास्थ्य अच्छा होगा और धन की कमी जो है वो भी दूर हो जाएगी। अब हम चर्चा करते हैं कि अगर आप भगवान शिव पर गंगा जल अर्पित करते हैं तो इससे क्या फल मिलता है। देखिए, गंगा जल अर्पित करने से मोक्ष की प्राप्ति और पाप का नाश होता है। जल में इत्र या गुलाब की पंखुड़ी मिलाकर भगवान शिव या शिवलिंग पर अर्पित करने से आपके सारे रोग दूर हो जाएंगे। तो अगर आपको कोई रोग है, कोई डिजीज है, तो ये आप करें कि जल में इत्र या गुलाब की पंखुड़ी मिलाकर भगवान शिव को या शिवलिंग को अर्पित करें। अगर आप भगवान शिव को पंचामृत अर्पित करते हैं, जैसे कि दूध, दही, घी, शहद, शक्कर मिलाकर अर्पित करते हैं, तो आपकी हर एक मनोकामनाएं पूर्ण होगी, ये आप ध्यान रखें। तो अगर आपकी ज़िंदगी में कोई खास मनोकामना है तो निश्चित रूप से आप भगवान शिव को या शिवलिंग पर पंचामृत निश्चित रूप से अर्पित करें, आपकी हर एक मनोकामना पूर्ण हो जाएगी।
अब हम चर्चा करते हैं कि आखिर भगवान शिव को क्या अर्पित नहीं करना चाहिए। मैंने आपको अभी तक बता दिया कि भगवान शिव को क्या अर्पित करना चाहिए, क्या अर्पित करने से क्या फल मिलता है। लेकिन शिव पूजा में कोई खास चीज़ है, अगर आप इसको अर्पित कर देंगे तो आपकी पूजा निष्फल हो जाएगी। तो आप ये ध्यान रखिए, देखिए बहुत महत्वपूर्ण है। पूजा में आप क्या अर्पित करते हैं ये तो महत्वपूर्ण है ही, लेकिन पूजा में भगवान शिव की पूजा में क्या अर्पित नहीं करना है ये भी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहली बात, भगवान शिव को या शिवलिंग पर कभी भी तुलसी के पत्ते अर्पित ना करें। हल्दी भी आपको अर्पित नहीं करना है। अगर आप हल्दी लगाना ही चाहते हैं तो जो शिवलिंग की वेदी है उस पर लगाएं, शिवलिंग पर कभी भी हल्दी नहीं लगाना चाहिए। टूटे हुए चावल, देखिए जो अक्षत होता है वो टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। टूटे हुए चावल आपको कभी भी शिवलिंग पर नहीं चढ़ाना चाहिए, इससे आपको धन की हानि होगी। केतकी, केवड़ा का फूल या केवड़ा का जल कभी भी शिवलिंग पर नहीं चढ़ाना चाहिए, अर्पित नहीं करना चाहिए। देखिए शिवलिंग पर आप तो नारियल चढ़ा सकते हैं, लेकिन नारियल के पानी से शिवलिंग का अभिषेक नहीं करना चाहिए, ये भी समझ लीजिए। भगवान शिव को या शिवलिंग पर कभी भी कुमकुम या सिंदूर नहीं लगाना चाहिए। इसके साथ साथ कभी भी शंख से शिव जी का अभिषेक नहीं करना चाहिए और इसके साथ साथ तिल भी भगवान शिव को नहीं चढ़ाना चाहिए। तो आज मैंने आपको बताया कि सावन के हर एक सोमवार पर या सावन के शिवरात्रि पर भगवान शिव को क्या अर्पित करने से क्या आपको फल मिलेगा। इसके साथ साथ मैंने आपको बताई कि भगवान शिव को क्या अर्पित नहीं करना है, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें तथा अपने दोस्तों के साथ, सगे संबंधियों के साथ भी शेयर करें, ताकि वो भी भगवान शिव को क्या चढ़ाना है, क्या नहीं चढ़ाना है, इस चीज़ को जान करके वो भी अपने पूजा को सफल बना सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।